Good evening friends and welcome to Rummy Masters. दोस्तों 2000 वाला पूल खेल रहा हूँ 201 पॉइंट का। पहला डील है, हमारे पास है नहीं कुछ भी तो पैक कर देते हैं। दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा है लेकिन इसके अंदर बहुत सारा सीखने के लिए, इसके लिए मैं वीडियो को और ज़्यादा शॉर्ट नहीं कर पाया। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये पूरा वीडियो देखें ताकि आप लोगों को बहुत कुछ इसके अंदर सीखने को मिलेगा। आज इस आज इस वीडियो में आपको बहुत सारे ट्रिक्स मिलेंगे, कुछ कुछ ऐसे ट्रिक्स मिलेंगे जो कभी भी कोई आपको नहीं बताएगा या कोई भी आपको करने के लिए कभी भी आपको आइडिया नहीं देगा। ये डील टू भी हमने पैक कर दिया था क्योंकि हमारे पास में कुछ था नहीं, वहाँ पे एक प्योर सीक्वेंस थी। अब यहाँ पे बहुत बढ़िया कार्ड्स आए हैं, ये देखिए आप सेवन एट नाइन हमारे पास बादाम का प्योर सीक्वेंस है और तीन जोकर भी है। दोस्तों सत्ता और दस्से में खड्डा कॉलिंग है, लेकिन हम लोग ये जो है पूल रम्मी है, इसे रानी लेके खेलेंगे। ट्वेल्व कार्ड तैयार हम हो जाएंगे, दस्सा मार देंगे ताकि हम सात पॉइंट पे रहें। अगर ये पॉइंट रम्मी होती तो मैं नहीं लेता, मैं कार्ड खींच के कोशिश करता गेम दिखाने की, लेकिन पॉइंट रम्मी नहीं है, इसके लिए हमें जो है जितना पॉइंट्स कम करना है इसके अंदर हमेशा आप मेरे हर वीडियो में आपको समझ में आएगा, यही चीज़ मैं बोलता हूँ कि जितने पॉइंट्स आप हाथ में कम रखोगे उतना अच्छा है आपके लिए। तो अगर यहाँ देखोगे आप तो अब ट्वेल्व कार्ड हम रेडी है, यहाँ पर एक ही कार्ड चाहिए हमें और एक कार्ड मिलता है तो हमारी गेम हो जाती है। चलिए तिर्री आई है, हमारे कार्ड्स थोड़े घूम जाएंगे, हम दो पॉइंट पे आ जाएंगे यहाँ पर, और ये तिर्री तिर्री साथ में रख देंगे, एक क्या रानी रखेंगे साथ में, स्पीक का और चौकट का, तो ये दो पॉइंट पे हम आ जाते हैं। तो ये देखिए आपको ये सब ध्यान रखना है, ये सब सीखने के लिए है। कार्ड मिलता है हमें, गेम हो जाती है, हो गई, दस सा मिल चुका है, गेम हो गई है, फिनिश कर देते हैं, डिक्लेयर करते हैं। और ये देखिए सेवेंटी फोर पॉइंट्स हार के एक सौ पाँच हो गया उनका स्कोर। बाकी का स्कोर आपके सामने है, एक सौ नौ, एक सौ पाँच, पचास, पचास, बावन। दोस्तों बहुत बढ़िया गेम है, दो जोकर हाथ में है, एक ओपन जोकर मिल रहा है और हमारे पास में प्योर सीक्वेंस के लिए सिर्फ दो ही आसरे हैं। आप अगर मैं इसको थोड़ा रिवाइंड करके वापस दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए यहाँ पर। तो अभी हमारे पास में जो है जोकर के साथ आड़ा बचने के लिए दो तीन आसरे बढ़ जाते हैं हमारे, और कोशिश करेंगे कि जितना जल्दी हमारा प्योर सीक्वेंस हो जाए उतना जल्दी हम पॉइंट्स के अंदर आ जाए। पॉइंट्स के अंदर आने का मतलब है कि हमारा जो स्कोर है वो 25 के अंदर हमें लाना है, वो हमारा मेन मकसद है। पहला हमेशा हर पूल गेम में आपको ये याद रखना है। अगर 101 वाला खेल रहे हो तो आपको 10 पॉइंट के अंदर, 20 पॉइंट के अंदर आना है, सॉरी। तो ये जो है ये पर्टिकुलर चीज़ जो है आपको दिमाग में बिठा लेना है और बार बार मैं जो बोल रहा हूँ आपको ये सीख लेना है। इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग जो है एक बार दो बार करते हैं लेकिन फिर बाद में भूल जाते हैं और खींचते रहते हैं और फिर आउट हो जाते हैं। मैंने कई बार आपको बताया लोअस वाला कभी ना कभी गलती करता ही है। चलिए एक का यहाँ डिस्कार्ड करते हैं ताकि हमारा ऑफ़र जाए और स्पीक भाषा और स्पीक गुलाम के लिए। ये हमारे लिए बहुत अच्छा है, दस सा गिरा है, एक का गिरा है तो स्पीक गुलाम स्पीक भाष्य का हमारा ऑफ़र बहुत अच्छा है, यहाँ पर गया है। अगर आ, कार्ड मिलता है वो, ये डुप्लीकेट आया है, एक का हमारे काम का है नहीं तो इसको भी जाने देते हैं। दोस्तों आप कौन से सिटी से देख रहे हैं ये आप प्लीज़ कमेंट में बताइए ताकि मैं आप लोगों को जो है रिगार्ड्स भेज सकूँ। और ये नौवा चौकट का आया है तो इसे हमारे काम का नहीं है, अट्ठा आता तो हम शायद आड़ा बच जाते। सिक्स सेवन एट चौकट का है हमारे पास। अट्ठा ऑफ़र के लिए नौवा मारना है ताकि उनको ऐसा लगे कि अट्ठा नहीं लगेगा और वो अट्ठा डिस्कार्ड करते हैं तो हम प्योर सीक्वेंस हमारी हो जाती है। तो प्योर सीक्वेंस बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अभी हम तीन जन खेल रहे हैं और दस ग्यारह हाथ हो चुके हैं। कार्ड अभी मिलना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए आ चुका है कार्ड यहाँ पर और हम जो है twelve card ready untouch rummy हो गई है। छोटा पत्ता मारेंगे, एक का बादाम का गिरा है तो दूरी मार के चलेंगे। हम तीन पॉइंट पे आ चुके हैं यहाँ पर। एक जोकर इसमें और दो जोकर अट्ठे में लगाएंगे तो हमारे जो है हाथ में सिर्फ तीन पॉइंट है। एक कार्ड मिलता है तो हमारी गेम हो जाएगी। नौवा आ गया है, गेम हो चुकी है। चलिए हम लोग डिक्लेयर करते हैं यहाँ पर और कौन कितने पॉइंट हार रहा है वो देखते हैं। तो एक जन छः पॉइंट हारा है, एक जन दो पॉइंट हारा है। स्कोर जब आप देखोगे तो आपको पचास, one thirty four, one thirty, fifty two, seventy five और फिफ्टी एट। और हमारा जो स्कोर है वो फिफ्टी पे है अभी। हम ये कार्ड्स हमारे पास ठीक ठाक नहीं है, यहाँ पर डुप्लीकेट है, भाष्य सत्ते का सेट है। अगर कार्ड मिलता है तो खेलने का सोचेंगे, लेकिन फिर भी पॉइंट्स बहुत रहेंगे तो ये ऐसी गेम हमें रिस्क नहीं लेना चाहिए और ऐसी गेम को बिल्कुल पैक करके चलना चाहिए आपको। तो हम भी ड्रॉप कर देते हैं यहाँ पर। हाँ दोस्तों, मैं आ, मेरी बात आगे आधी रह गई कि जब भी आप, आप कोई भी कमेंट करते हो तो मैं रिप्लाई इमीडिएट करता हूँ तुरंत। तो प्लीज़ आप जो आपको बिल्कुल आप फेयर कमेंट कर सकते हो, जैसा भी जो भी मेरा गेमिंग आपको पसंद आता है, डिस्कार्डिंग अच्छी लगती है, मेरी कमेंट्री अच्छी लगती है, जो भी आप लिखना चाहते हो आप कमेंट में बेशक लिख सकते हो। दोस्तों यहाँ पर बहुत अच्छा गेम है, आश्रय अच्छे हैं हमारे पास में, लेकिन पॉइंट्स बहुत ज़्यादा है और हमारा मेन मकसद जो है वो है 25 पॉइंट्स के अंदर आना। अगर एंट्री मिलती है तो हम ये गेम खेल सकते हैं, नहीं तो नहीं खेलना है।
ये देखिए एंट्री मिल चुकी है स्पीक छक्के की, हमें बच के एक जोकर हो जाता है हमारे पास में, बच के अंदर प्योर से सीक्वेंस और एक जोकर है हमारे पास। अब यहाँ पर जो है हमने एक कार्ड डिस्कार्ड कर दिया है, 51 पॉइंट्स दिख रहे हैं हाथ में, लेकिन अगर एक हम एस टू में अगर जोकर डालते हैं तो पॉइंट्स हमारे कम हो जाएंगे, 50 पॉइंट्स के अंदर आ जाएंगे। लेकिन हमें एक कार्ड अगर अच्छा मिलता है तो हम जो है कोशिश करेंगे कि 25 पॉइंट के सीधा अंदर आए, वो मेन मकसद है हमारा। अगर दस्सा मिलता है तो हम 9 कार्ड रेडी हो जाएंगे, बहुत पॉइंट्स भी हमारे कम हो जाएंगे। रानी मिल रही है यहाँ पर चौकट की, एक का डिस्कार्ड कर दिया है मैंने। ये आप देख सकते हो कि सीधा अभी हम 28 पॉइंट्स पे आ चुके हैं। और एक छोटा कार्ड मिलता है तो दस्सा भी डिस्कार्ड कर देंगे ताकि हम 25 पॉइंट के अंदर आ जाएं। अगर दुरी तिरी कोई हमारे काम की नहीं है और वो भी अगर ओपन का ओपन डेक में मिलती है तो हम वो भी उठा के जो है दस्सा जो है डिस्कार्ड कर सकते हैं। दोस्तों ये इसी वीडियो में आपको आगे चल के मैं बताऊंगा कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है गेम का एस्पेक्ट है, कैसे इसको आप यूज़ करना है आपको और कैसे यूटिलाइज़ करना है वो आगे चल के मैं दिखाऊंगा आपको। तो आप बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें, अंत तक देखें तो आपका जो है बहुत इसके अंदर आपको सीखने मिलेगा। कोशिश हमारी यही है हर गेम में यही रहती है कि स्प्लिट विन मिले या हमारा जैकपॉट हो जाए। तो चलिए देखते हैं आगे कैसा चल रहा है गेम। यहाँ पर कार्ड हमें आया नहीं है, 21 पॉइंट्स हमारा जो है मकसद था मेन, हमारा 25 पॉइंट के अंदर आना है, हम वो आ चुके हैं। और स्कोर हमारा 75 है और ये अगर 21 पॉइंट हारते हैं तो हम 96 पे चले जाएंगे। ये देखिए हमारा किसी और की गेम हो चुकी है तो हम 96 स्कोर अभी हमारा जो है वहाँ पर दिख गया है। तो कोई 83 है, कोई 77 है, वह 103 है, 170 है और 5 जन है यहाँ पर हम खेल रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर रानी जोकर है, हमारे पास प्योर सीक्वेंस है एक और एक जोकर है, तो 7 कार्ड रेडी है हमारे पास में। हमें चाहिए अट्ठाईस पीक का या कोई भी दस्सा चौकट अगर आ जाता तो बहुत बढ़िया गेम हो जाती। चलिए अभी हम यहाँ पर ऑफ़र करेंगे क्योंकि हमें चौक चाहिए, स्पीक या किलोर का चौक चाहिए। और अगर रनिंग में हमें बादाम नौवा आता है तो हम बहुत बढ़िया हमारा गेम कॉलिंग गेम हो जाएगा।
और सत्ता इसलिए नहीं मारा है क्योंकि अगर सत्ता सत्ता कोई मिलता है हमें तो तीन सत्ते भी होते हैं। ये देखिए सत्ता मिल चुका है दोस्तों, जस्ट अभी मैं बात कर रहा था और ये सत्ता मिल गया है, तो हमारा एक सेट हो जाता है सत्ते का। दस्सा डिस्कार्ड करेंगे यहाँ पे बादाम का, अगर वो नौवा मारता भी है तो हमारी गेम फिर भी कॉलिंग हो जाएगी, सत्ता स्पीक वापस रिटर्न चला जाएगा नौवे दस्से में, और सात आठ नौ का जो है एक प्योर सीक्वेंस वापस बन जाएगा, तो हमारे बहुत पॉइंट्स कम हो जाएंगे। ये देखिए चौक मिल चुका है हमें, हम पाँच पॉइंट पे आ चुके हैं, 96 का स्कोर है। पाँच पॉइंट पे अगर हम हारते हैं पाँच पॉइंट तो 101 हो जाएगा, हमारा एक चांस जाएगा। तो चांस बचाने के लिए मौका ही नहीं आया है। चलिए 101 का हमारा स्कोर हो चुका है यहाँ पर, एक जन नो पैक हो गए हैं 195 पे। किंग जोकर है यहाँ पर, और हमारे हाथ में जो है कुछ प्योर सीक्वेंस भी नहीं है, ना ही जोकर है, तो हम ये गेम नहीं खेलेंगे, हम इसे ड्रॉप कर देंगे इस गेम को। दोस्तों ये आठ आठवीं डील है और आठवीं डील का अभी ये एंड हो चुका है। यहाँ पर स्कोर 126 देखिए, दो जन 100 के अंदर है, 92 और 98, एक जन आउट हो चुका है 231 पे। अब बचे हैं चार जन हम लोग, तो हमें दो चांस है, हम 126 पे हैं, बाकी उनको चार चार चांस है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, मैं आपको एक ये जो बता रहा था कि आप पूरा वीडियो देखें, अगर जो भी यहाँ तक वीडियो देख रहा है उसी के समझ में आएगा, उसको ये सीखने मिलेगा, और जो लोगों ने नहीं देखा है उनके समझ में नहीं आएगा। दोस्तों यहाँ पर मैं टाइम पास कर रहा हूँ, यहाँ पर अगर आप देखोगे सिर्फ टाइम पास कर रहा हूँ, कुछ कार्ड ले नहीं रहा हूँ। अब लिया हूँ कार्ड थोड़ा टाइम पास करके, क्योंकि मैं ये गेम ब्लफ कर रहा हूँ। दो जोकर है हमारे पास में, लेकिन हम ब्लफ कर रहे हैं ये गेम को। ये ब्लफ इसलिए कर रहे हैं ताकि जो लोएस्ट है 92 और 98 है वो ना खेले। तो ये देखिए वो लोग पैक हो गए, तीनों जन पैक हो गए। देखिए हमारा ब्लफ जो है वो काम आ गया यहाँ पर और सक्सेसफुल रहा हमारा ब्लफ, जिसके वजह से हमें एक गेम वॉक ओवर मिला है। और अब हम दो चांस पे, एक जन नो पैक है और वो दोनों तीन तीन चांस पे आ चुके हैं, तो एक ही चांस का फ़र्क है। और हमारा सबसे बड़ा हमारा बेनिफिट ये है कि हमारे पास में जो है 126 पॉइंट पर 24 फुल पॉइंट्स रखने का चांस है हमें। तो अब यहाँ पर एक जोकर और एक प्योर सीक्वेंस है। चलिए देखते हैं, हम तो खेलेंगे। एक जोकर आ गया है और एक बढ़िया बहुत भारी काम हो चुका है। अब यहाँ पर हमें पॉइंट्स कम करना है। और अभी ये देखिए हमारा चांस बच चुका है। यहाँ पर हम दो चांस पे ही रहेंगे क्योंकि हमारे पास में बहुत बढ़िया कार्ड आया है और ये कार्ड भी अच्छा है, कनेक्ट कार्ड आया है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए तीन दस से हो चुके हैं। यहाँ पर अट्ठा किलोवर का हमारा काम का है नहीं तो हम डिस्कार्ड कर देते हैं। और अगर आप देखोगे तो हम सिर्फ पाँच पॉइंट पे आ चुके हैं यहाँ पर।
किला और सत्ता हमारे काम का नहीं है वो, लेकिन पंजा लेके गया है तो सॉरी अट्ठा लेके गया है किला और का, तो हम सत्ता नहीं मारेंगे। रानी मिल चुकी है दोस्तों, यहाँ पर हमारा गेम हो गया है। हम डिक्लेयर करते हैं 178 वाला कितने पॉइंट हारता है, 190, 12 पॉइंट हारा है, 190 पे है। और अब हम तीनों को दो दो चांस हैं, तो हमारा जो ब्लफ है हमें बहुत काम आ गया। यहाँ पर बहुत बढ़िया गेम आई है दोस्तों हमें, ये ग्यारहवीं डील है। यहाँ पर हमारे हाथ में ट्वेल्व कार्ड ऑलरेडी लगे हुए हैं, तीन जोकर एक प्योर सीक्वेंस है। और देखते हैं अगर हमारी हैंड गेम हो जाती है तो 148 वाला भी पॉइंट्स हार सकता है। नहीं हुई है, चलिए हम डिस्कार्ड कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अल्फ़ा भी पैक हो चुका है यहाँ पर, और हमारा जो स्कोर है अभी यहाँ आप देख सकते हो 126 पे, 148 पे, 190 और 142। अब नो पैक वाले के साथ में हम खेल रहे हैं यहाँ पर, दोनों भी पैक होके एक एक चांस पे आ गए हैं। तिर्री चौकट की सीधा कार्ड आया है हमें और हमारी गेम यहाँ पर हो गई, हम डिक्लेयर कर देते हैं। तो चलिए देखें अभी कितने पॉइंट्स हारा है। वो आउट हो चुका है 77 पॉइंट पर और री एंट्री लिया है उसने। ये देखिए अभी जो प्राइज़ मनी है बारह हज़ार चार सौ साठ रुपये का प्राइज़ मनी हो चुका है, क्योंकि अभी जो आउट हुआ था उसने री एंट्री लिया है 174 पॉइंट्स पे। दोस्तों यहाँ पर बहुत बढ़िया कार्ड्स हैं हमारे पास, सब कनेक्टेड कार्ड्स हैं। ये देखिए दस्सा किलावर का मिल चुका है यहाँ पर हमारे पास में हाथ में अभी दो जोकर है और एक प्योर सीक्वेंस है हमारे हाथ में जो है अभी आ, एक कार्ड अगर मिलता है तो हमारा जो है बहुत बढ़िया गेम, हम ट्वेल्व कार्ड रेडी हो जाएंगे, या तो फिर हमें कॉलिंग के लिए कार्ड लेना है और हमारा गेम बहुत सरस हो जाएगा, एकदम बढ़िया गेम हो जाएगा। जोकर आ चुका है यहाँ पर दोस्तों, हम सिर्फ पाँच पॉइंट पे आ गए हैं। अब हमें एक कार्ड डिस्कार्ड करना है, पंजा कौन सा मारना है वो डिसाइड करना है, वो इम्पोर्टेंट है। चौक हमारे हाथ में है इसलिए मैंने पंजा चौकट का मारा है। अब ये गेम हम जो है हमारा चांस तो बच चुका है यहाँ पर। ओह, तो चलिए यहाँ पर हम जैक टेबल कार्ड ही डिस्कार्ड करते हैं ताकि हमारा ऑफर हो जाए अट्ठा और दस्से के लिए। स्पीक नवा मिल चुका है दोस्तों यहाँ पर, एकदम गेम बहुत बढ़िया गेम हो गई है यहाँ पर। और देखते हैं अब ये दोनों में से कौन बचता है या कौन आउट होता है, क्योंकि अभी 199 पे एक ऑलरेडी एक जन 174 से पैक होके 199 हो चुका है। चलिए अल्फ़ा आउट हो चुका है यहाँ पर। अब ये स्कोर देखो सर, आप देख पा रहे हो अगर 199 पे जो है वो दोनों भी 199 199 है और हमारा स्कोर 126 है। 126 स्कोर पे हम जो है सेवेंटी फोर पॉइंट्स हाथ में रख के खेल सकते हैं। इसके लिए मैंने स्प्लिट विन नहीं लिया है यहाँ पर। और बहुत बढ़िया कार्ड मिल चुका है यहाँ पर। दस दस हमारे पास में एक एक्स्ट्रा है यहाँ पर। चौक की जो है हमारे पास में एक सेट है। ओपन कार्ड हमें प्योर सीक्वेंस का कार्ड मिला था। और अब हमारे हाथ में जो है सिर्फ 22 पॉइंट है। अगर एक सत्ता या दस्सा मिलता है तो एक और एक सेट हो सकता है, या बादाम एक का मिलता है तो भी हमारे पास में एकदम रेडी हो जाते हैं। ये चौक मिल चुका है यहाँ पर। और अब हम यहाँ पर वापस हमारे पास अनटच रम्मी बोलेंगे इसे कि कोई भी एक दस्सा कनेक्ट कार्ड चाहिए, चौकट का या सत्ते को कनेक्ट कार्ड चाहिए तो हमारी गेम हो जाएगी यहाँ पर। चलिए देखते हैं दोस्तों, अगर गेम होती है तो बहुत बढ़िया हमारा बम्पर हो जाएगा। ये देखिए अभी हम लोग यहाँ पर जो है दोनों का स्कोर 199 199 दोनों का स्कोर दिख रहा है आपको। और जो है हमें जैकपॉट 100% हमारा जैकपॉट हो चुका है बारह हज़ार चार सौ साठ रुपये का। और दोस्तों मेरा गेमिंग अच्छा लगता है आप लोगों को और मेरा डिस्कार्डिंग अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। ये देखिए कॉन्ग्रेचुलेशंस का आ गया है बारह हज़ार चार सौ साठ। अब मेरा काम हो चुका है, विड्रॉल करना है और नेक्स्ट डे के लिए वेट करना है और यही चीज़ आपको सीखना है। चलिए धन्यवाद, thank you.